कॉंपोनेंडों एंड डिविडेंडों रूल के मदद से अलजेब्रा के इस तरह से बहुत यासान से निकाल सकते हैं तो इसी के बार में आपके साथ बात करेंगे सो हाई फ्रेंड्स महुद दिल और आप देखरें स्मार्ट स्रड़िफ़र के रेर यूट्यूब जैनल स्मार्ट तरह की कमट्र जाम के लिए सौटकार्ट टिप्स और ट्रिक्स लेके महातर आता हूं और यह पर कोस्टन में कहा है देखिए दिया वह है एक्स इकॉल तो इसक से 1-x कमांड निकालेंगे देन पूट कर लेंगे तो आपका अंसर आ जाएगा तो सिंपली देखिए x को इस तरह से लिख सकते है 1 अपोन x लिख सकते है इकॉल टू उपर में होगा 2 अपोन स्क्वेर रूट 3 आप देखिए कॉंपोनेंड एंड डिविनेर रूल क्या है मा a plus b आपोन a minus b इकॉल टू m plus n आपोन m minus n इस तरह से लिख सकते है आप सिंपली देखिए आप इसको इस तरह से लिख सकते है 1 प्लस x आपोन 1 minus x इसी तरह से इकॉल टू टू प्लस इसके रूट 3 आपोन 2 minus इसके रूट 3 आप नीचे का cancel करना है तो सिंपली देखिए आपर minus का sign है तो plus के sign के साथ multiply किजिए जो कि 2 plus square root 3 के साथ multiply 2 plus square root 3 के साथ उपर नीचे multiply तो सिंपली देखिए यहापा 2 plus square root 3 2 plus square root 3 2 plus square root 3 का whole square होगा और यह पर a plus b into a minus b आनिकी a square minus b square जो कि 2 square 4 होगा minus square root 3 का square जो कि minus 3 होगा तो simply 2 plus square root 3 का square और यह पर इस साइड में है 1 plus x upon 1 minus x अब simply square इस साइड में है तो इस साइड में इसके root कर लिजिए इस तरह से इसके root कर लिजिए 1 plus x upon 1 minus x equal to 2 plus square root 3 और इसके इस तरह से एक सकते हैं जो कि अलग कर सकते हैं इसके root 1 plus x कर सकते हैं इसके root 1 plus x and इसके root 1 minus x अब देखिए इसके root 1 plus x इसके root 1 minus x और यह पर 2 plus square root 3 upon 1 कर सकते हैं यह निकि इसके root 1 plus x equal to 2 plus square root 3 and square root 1 minus x equal to 1 तो यह पर put कर लिजिए इसके root 1 plus x जो कि 2 plus square root 3 plus square root 1 minus x equal to 1 so 1 upon 2 plus square root 3 minus 1 और यह पर होगा इसके उटाते हैं और यह पर होगा देखिए 2 plus 1 जो कि 3 plus square root 3 upon 1 plus square root 3 और उपर में से 3 square root 3 common लेंगे तो इस में से देखिए 3 में से square root 3 common यानिकि square root 3 square root 3 into square root 3 3 plus square root 3 common जो कि 1 बचेगा आपन square root 3 plus 1 और यह पर square root 3 plus 1 square root 3 plus 1 cancel यानिकि square root 3 आपका answer option C तो बहुत बहुत धुन्दाबाद दूस्ते इस वीडियो को end तक देखने के लिए अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को जोरू लाइक कीजेगा अपने दूस्त की सेयर भी कर दीजेगा और अगर आप इस चनल पर नहा है तो इस चनल को जोरू सब्सक्रेब कीजेगा आगे भी इसी तरह का और भी वीडियोज देखने के लिए